नमशकार दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत हैं। आज की इस वीडियो में हम ब्रस्पतिवार के दिन किये जाने वाले चमतकारी उपायों के बारे में बात करने जा रहे हैं। ब्रस्पति देव को देवताओं के गुरु अर्थाद देव गुरु भी कहा जाता है। वैदिक गुरु में ब्रस्पति देव को धर्म गुरु, अध्यात्मिक्ता, ज्यान, न्याय, उदार्ता, सुतंतर्ता, संतान, भाग्य, जोतिस, सम्रिधी और सफलता के कारक माने जाते हैं। ब्रस्त पती देव को प्रसंद करने के लिए ब्रस्त पतिवार का दिन स्रेश्ट होता है। ब्रस्त पती देव अगर जनम कुडली में शुब हो तो ब्रस्त पती का रत्न पीला पुखराज सोने या तांबी के अंगुठी में ब्रस्त पतिवार के दिन दर्जनी उंगली में धारन करना चाहिए यदि पुखराज पहनना संभव ना हो सके तो हल्दे की गाठ पीले कपड़े में लपेट कर सीधे हाथ पर बांद सकते हैं ब्रस्पतिवार के दिन ब्रस्पतिवार के दिन ब्रस्पतिदेव की इखास पूजा करें किसी गरीब ब्रहमन को चने की दाल का दान करें ब्रस्पतिवार के दिन पीले रंग का पक्षी खरीद कर उड़ा दें सोने का चल्ला या कड़ा दैने हाथ में धारन करें ब्रस पतिवार के दिन यात्रा प्रारम करने से पहले गुड या पीली शक्तर का सेवन करें किसी नदी या नहर में तांबे का सिक्का डालें ब्रस पतिवार के दिन स्नान के जल में एक चिटकी हल्दी, चमेली के फूल और शेह डालकर स्नान करें पीली सबजियों और पीले भोजे परदात का अधिक सेवन करें ब्रस पतिवार के दिन पीले वस्त्रधारन करें या फिर पीला रुमाल पास में रखें तीन पीले पुश्पों को बहते हुए जल में प्रवाहित करें ब्रस्पतिवार के दिन आटे की लोई में चले की दाल, गुड और हल्दी डाल कर गाएं को खिलाना चाहिए ब्रस्पतिवार के दिन किसी धार में एक साल या मंदिर में निशुल्क सेवा करनी चाहिए पूजा में पीले चंदन, पीले चावल, पीले फूल, पीला पकवान या पीला फल चड़ाएं ब्रस पतिवार के दिन माते पर हल्दी का तिलक लगाएं ब्रस पतिवार के दिन पीला फल, पपीता, आम, केला जैसे तेल लगाना शुब होता है कम से कम शिग्र एक सोने का अभूशन पहन कर रखना चाहिए ब्रसपतिवार के दिन पीले पकवान और पीली मिठाईयां गरीबों को जरूर खेलाएं रात को एक गिलास पानी में सोने का टुकडा डुपो कर रख दें रात भर ऐसे ही रहने दे और अगले दिन सुबा उस पानी को पीली जिए ब्रसपतिवार के दिन ब्रसपतिदेव से जुड़ी वस्तुएं जैसे सोना, तांबा, हल्दी, चनी की दाल, पीले चावल, शहत, पीले फल, गाएका घी, पीली मिठाई, पीले वस्त्र, पीले फूल, पीला अन, धार्मिक पुस्तकें, हल्दी की गाठें, आदी का दान कर ताकि निया नॉटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके, धन्यवाद दोस्तों